नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल engineering Guruji में। तो आज हम लोग Rim and face alignment का पार्ट टू देख रहे हैं। ये horizontal moment के बारे में है। पार्ट वन मैंने पहले ही वीडियो अपलोड कर चुका है यूट्यूब में, तो अगर उस वीडियो को आप लोगों ने नहीं देखा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और उस वीडियो को जाके ज़रूर देखिए। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा मैं उसका लिंक, तो उस वीडियो को आप लोगों को देखना पड़ेगा, नहीं तो बिना vertical moment के जाने horizontal moment का जान के कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो दोनों मोमेंट के बारे में आप लोगों को जानना होगा। तो अगर आप लोग वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। तो चलिए वीडियो को करते हैं अभी शुरू, ठीक है। तो horizontal moment के बारे में जानने के लिए हम लोग को क्या-क्या मेजरमेंट पहले लेना है ये जान लेना होगा, ठीक है। हम लोग को लेना है कपलिंग का डायमेंशन। कपलिंग का कौन सा डायमेंशन लेना है, जो आपका फेस डायल इंडिकेटर का जो नीडल टच, टच किया है कपलिंग में, कपलिंग को जब आप घुमाइएगा तो एक सर्कल बनेगा, नीडल जहाँ टच किया वहाँ से, उसी सर्कल का मेजरमेंट लेना है आप लोगों को, ठीक है। मैंने एग्जांपल के लिए 150 करके रखा हुआ है, ठीक है। और आपको बी लेना है। बी कौन सा होगा, Rim डायल इंडिकेटर जहाँ नीडल टच किया है वहाँ से सीधा लेके आ जाइए, ठीक है। स्केल वगैरह से आपको कुछ भी करके उसको सीधा करना है, मेजर कर लेना है। और मोटर का जो पहला वाला बेस बोल्ट है, ठीक है, फ्रंट वाला, उसका जो बीच का जो डिस्टेंस होता है वो बी माना जाता है। और सी क्या है, सी जो मोटर का पहला बेस बोल्ट है और पीछे वाला बेस बोल्ट, ठीक है, बैक साइड का, ये दोनों का जो गैप है ये सी है। ये मैंने 600 लिख के रखा हुआ है एग्जाम्पल के लिए। ये आप लोगों को मेजरमेंट ले लेना है, ठीक है। इतना मेजरमेंट लेने के बाद आप लोगों को डायल को क्या करना है, लेफ्ट साइड में सेट करना है। डायल इंडिकेटर को लेफ्ट साइड में सेट करना है, ठीक है। ये ड्राइंग अगर नहीं समझ में आ रहा तो आप इसको ऊपर से देखिए, सोचिए आप पीछे खड़ा है तो ये आपका ऊपर का है पूरा बॉडी, ये पंप का देखिए ऊपर है, ये भी मोटर का ऊपर साइड है, ठीक है। ड्राइंग को आपको पहले समझना पड़ेगा, नहीं तो आप मैं जो समझा रहा हूँ उसको समझ नहीं पाइएगा। सोचिए आप इसको ऊपर से देख रहे हैं, ये बेस बोल्ट का जगह है दोनों, ठीक है, ये लेफ्ट साइड का, ये राइट साइड का, और ये पंप को आप लोग ऊपर से देख रहे हैं, पूरा ड्राइंग ही ऊपर से देख रहे हैं, ठीक है। तो इससे आप लोगों को समझ में आएगा, ये लेफ्ट साइड है, ये राइट साइड है। तो अभी क्या करना है, आप लोगों को डायल, दोनों डायल को लेफ्ट साइड में ला के सेट कर लेना है, अच्छा से क्लैम्प वगैरह टाइट करके लेफ्ट साइड में ला के टाइट करके आपको डायल को जीरो में सेट कर लेना है दोनों को, ठीक है। फेस डायल इंडिकेटर को भी और Rim डायल इंडिकेटर को भी, दोनों को आप लोगों को जीरो में सेट कर लेना है। यहाँ मैं दिखा दे रहा हूँ आप लोगों को, जैसे मैंने यहाँ लेफ्ट में ला के, सोचिए अब मैंने जीरो में सेट कर लिया, फेस डायल इंडिकेटर को भी और Rim डायल इंडिकेटर को भी, दोनों को जीरो में सेट करने के बाद आप लोगों को क्लॉकवाइज घुमाना है इसको।
जब क्लॉकवाइज घुमा के राइट साइड में लाइएगा, जो रीडिंग होगा डायल इंडिकेटर में जो रीडिंग होगा, फेस डायल इंडिकेटर में और Rim डायल इंडिकेटर में, दोनों को आप लोगों को नोट कर, नोट कर लेना है। मैंने एग्जांपल के लिए minus zero point two face dial indicator का और Rim डायल इंडिकेटर का माइनस ज़ीरो पॉइंट थ्री लिख के रखा है, ठीक है। ये पांचों रीडिंग को आप लोगों को पहले नोट कर लेना है। हॉरिजॉन्टल मोमेंट का जो आपको रीडिंग निकालना पड़ेगा, इसके लिए ये सा, सारा डायमेंशन लेके और दोनों डायल इंडिकेटर का रीडिंग इसको एक डायरी में अच्छे से नोट कर लीजिए, ठीक है। और लेफ्ट साइड ही में ही सेट कीजिएगा। लेफ्ट साइड में इसलिए मैं सेट करने बोल रहा हूँ, वो मैं आगे चल के आपको बताता हूँ वीडियो में क्यों मैं लेफ्ट साइड में करने बोल रहा हूँ। राइट राइट साइड में भी आप लोग कर सकते हैं, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन लेफ्ट साइड में मैं क्यों बोल रहा हूँ वो मैं आगे चल के वीडियो में आपको बताता हूँ। जब इतना रीडिंग ले लीजिएगा आप, उसके बाद हम लोग फॉर्मूले में चलेंगे। और बारसेक का ज़रूरत नहीं है इसमें, horizontal moment निकालने के लिए बारसेक का ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैंने जीरो करके रखा हुआ है। vertical moment के लिए हम लोग को बारसेक का ज़रूरत पड़ता है, ठीक है, horizontal moment में नहीं, नहीं पड़ता है। तो अभी चलते हैं हम लोग फॉर्मूले में। इतना सारा नोट करने के बाद अभी हम लोग फॉर्मूले में चलेंगे, ठीक है। ये इसका formula है, देखिए formula ये है, ये फ्रंट फुट हॉरिजॉन्टल का है, ये देखिए मैंने लिख दिया है फ्रंट फुट हॉरिजॉन्टल का क्या है formula, एफ भागा ए गुना B plus R by two, ठीक है। ये बैक फुट का है, बैक फुट का क्या है, एफ भागा ए गुना B plus C plus R by two, ठीक है। ये दो formula है, यही formula आपको यूज करके इसका आंसर निकालना पड़ेगा। और मैं जो बोल रहा था कि लेफ्ट साइड में आपको डायल सेट करना है, मैं इसलिए बोल रहा था कि
क्योंकि मैंने लिख दिया है देखिए यहाँ पे कि माइनस होने से किधर मूव करना है, प्लस होने से किधर मूव करना है। तो आप लेफ़्ट साइड में जब सेट कीजिएगा तो आप लोगों को कन्फ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। इसीलिए मैं लेफ़्ट साइड में बोला था, ठीक है, क्योंकि मैंने लिख के रखा हुआ है। फिर राइट साइड में कीजिएगा तो आप लोगों को कन्फ्यूजन हो सकता है, फिर प्रॉब्लम होगा। देखिए मैंने लिखा है प्लस होने से move right to left, minus होने से मूव लेफ़्ट टू राइट, ठीक है। मैंने इसको इसीलिए लिख दिया है क्योंकि आप लोगों को कन्फ्यूजन ना हो। तो जब आप लेफ़्ट साइड में सेट कीजिएगा तो आप लोगों को कन्फ्यूजन नहीं होगा और alignment करने में भी अच्छा रहेगा।
करने के लिए। और मैंने सारा रीडिंग यहाँ पे लिख के रखा है क्योंकि हम लोग अभी फॉर्मूले को यूज करेंगे, फॉर्मूले में सारा, तो इसीलिए आप लोगों को डायरी में नोट कर लेना है सारा चीज़ को, ठीक है। अब फॉर्मूले में चलते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने लिख दिया है फ्रंट फुट हॉरिजॉन्टल क्या है, एफ भागा ए गुना B plus R by two. तो एफ क्या है यहाँ पे हम लोग को देखना है, मैंने जो लिख के रखा एफ देखिए माइनस जीरो पॉइंट टू, मैंने क्या किया माइनस जीरो पॉइंट टू लिख दिया, ठीक है। यहाँ क्या है अभी फॉर्मूले में ए, ए क्या है वन फिफ्टी, ए वन फिफ्टी गुना बी, गुना बी क्या है टू हंड्रेड, टू हंड्रेड लिख देना है, ठीक है, प्लस आर बाई टू। तो आर क्या है, आर देखिए minus zero point three, minus zero point three भागा टू। मैंने लिख दिया ये फॉर्मूले में जो था, इसको पहले आप लोगों को अच्छी तरह से लिख लेना है। लिखने के बाद अब ये सारा को जब आप लोग कैलकुलेट कीजिएगा तो आंसर इतना आएगा। तो अभी मैं कैलकुलेटर में करके भी आप लोगों को दिखा देता हूँ कि आंसर इतना आता है कि नहीं आता है, ठीक है। तो दोस्तों अभी हम लोग कैलकुलेटर में कैलकुलेट करेंगे कि इसका आंसर इतना आ रहा है कि नहीं, ये भी जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो अभी हम लोग को क्या करना है, जीरो पॉइंट टू को भागा करना है डेढ़ सौ के साथ, ठीक है। तो हम लोग करेंगे zero point two, zero point two, ठीक है, भागा वन फिफ्टी, भागा वन फिफ्टी, ज़्यादा हो गया रुकिए, वन फिफ्टी कितना आ रहा है, zero point zero zero one three. मैंने क्या लिखा है, zero point zero zero one three, ठीक है, गुना टू हंड्रेड, टू हंड्रेड को आपको नीचे कर देना है, ठीक है। अब इसको भागा करेंगे, इतना आ रहा है कि नहीं आ रहा, ठीक है। अभी हम लोग को भागा करना है जीरो पॉइंट थ्री भागा टू, टू कितना आ रहा है, जीरो पॉइंट वन फाइव। मैंने कितना लिख दिया है, जीरो पॉइंट वन फाइव, और माइनस उतार देना है क्योंकि माइनस में रीडिंग था तो आपको माइनस ले लेना है, ठीक है। माइनस को लिखना पड़ेगा, यहाँ भी माइनस था तो माइनस मैंने यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। अब ये दोनों को गुना करके देखते हैं हम लोग, ठीक है। कितना है, zero point zero zero one three गुना दो सौ गुना टू हंड्रेड, कितना आ गया, जीरो पॉइंट टू सिक्स। मैंने कितना लिख के रखा हुआ है, जीरो पॉइंट टू सिक्स, और माइनस आपको उतार देना है क्योंकि माइनस में था, ठीक है, plus zero point one five, zero point one five, ठीक है। अब करते हैं प्लस हम लोग, zero point two six plus zero point one five, answer कितना आ गया, zero point one four, sorry zero point four one, zero point four one, ठीक है, minus zero point four one M M, minus में, क्योंकि ये माइनस में हम लोग को रीडिंग बताया था इसलिए माइनस को मैं हम लोग को उतारना पड़ेगा यहाँ नीचे, ठीक है। तो इसका आंसर कितना आ गया, जीरो पॉइंट फोर वन, ये माइनस में बताया, तो माइनस में जब भी बताएगा हम लोग को किधर मूव करना है, मूव लेफ्ट टू राइट, ठीक है दोस्तों। तो अभी हम लोगों ने कैलकुलेटर में भी करके देखा आंसर इतना आ रहा है, क्योंकि अब मैं इसलिए करके दिखाया क्योंकि कन्फ्यूजन रहेगा कैसे क्या करना है। तो सेम है, आप लोगों को इससे भागा कर लेना है, ठीक है, फिर गुना दो सौ कर लेना है, प्लस जो भी है फॉर्मूले में उसको आप लोगों को करते जाना है। जब करते जाइएगा तो आंसर इतना आ गया, ठीक है। बैक फुट का भी सेम है, बैक फुट का क्या है formula देख लीजिए, एफ भागा ए गुना B plus C plus R by two. तो एफ का क्या है रीडिंग मैंने यहाँ लिख के रखा हुआ है, एफ का zero point two, zero point two, ठीक है। ए का कितना है वन फिफ्टी, वन फिफ्टी, बी का कितना है टू हंड्रेड, तो मैंने टू हंड्रेड लिख दिया। सी का सिक्स हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड लिख दिया, ठीक है। प्लस आर बाई टू, तो आर का रीडिंग कितना है zero point three, zero point three भागा दो, ठीक है। जब इसको भी आप कैलकुलेट करोगे कैलकुलेटर से तो इसका भी आंसर आप लोगों को मिलेगा minus one point one nine M M. ये भी माइनस में है क्योंकि हम लोग का आंसर ही माइनस में मिला था, तो माइनस हम लोग को इसको नीचे करते जाना है, ठीक है। तो माइनस जब इसका मिला हम लोग को minus one point one nine, minus one point one nine M M जब हम लोग को माइनस मिला तो हम लोग को क्या करना है, मूव करना है लेफ्ट टू राइट। मैंने यहाँ लिख के भी रखा हुआ, जब भी माइनस में आंसर आएगा मूव करना है लेफ्ट से राइट की ओर में, ठीक है। तो हम लोग का अभी आंसर इतना आ गया, ठीक है। इस इतना हम लोग को क्या है करना है, अभी मूव करना है हम लोग को, इसमें देखना है अभी कितना मूव करना है, क्योंकि हम लोग लेफ्ट साइड में सेट किए थे तो अभी हम लोग को मूव करना है राइट साइड की ओर। यहाँ पे देखिए बता रहा है, ठीक है, मूव करना है लेफ्ट से राइट की ओर। तो अभी हम लोग इसको मूव करेंगे लेफ्ट से राइट की ओर। तो मूव करने से पहले हम लोग को क्या करना पड़ता है, दो dial gauge आपको लगाना पड़ेगा इस साइड में, राइट साइड में। यहाँ पे एक dial gauge, यहाँ पे एक dial gauge, ठीक है। दो dial gauge आप लोगों को यहाँ पे लगाना पड़ेगा। यहाँ पे भी एक dial gauge आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे भी एक dial gauge आपको लगाना पड़ेगा। दो dial gauge आपको लगाना पड़ेगा। इसी में हम लोग को रीडिंग देखा दिखेगा कि फ्रंट फुट का हम लोग कितना लेंगे और बैक फुट का हम लोग कितना ले लिए हैं, क्योंकि ऐसा पता नहीं चलेगा बिना dial gauge आपको लगाए हुए। तो दो dial gauge आपको यहाँ पे अभी लगाना पड़ेगा। दो dial gauge लगाने के बाद आपको क्या करना है, लेफ्ट साइड से राइट साइड की ओर मूव करना है आपको, ठीक है। लेफ्ट साइड से राइट साइड की ओर मूव करना है। कितना मूव करना है यहाँ पे, जितना हम लोग का आंसर आया minus zero point four one, minus zero point four one हम लोग को लेफ्ट साइड से राइट साइड की ओर लेना है। फ्रंट फुट का है ये आंसर आया है फ्रंट फुट का। तो फ्रंट फुट में हम लोग को यहाँ से जेकिंग करना है। जेक बोल्ट लगाया जाता है चारों तरफ, कभी भी alignment किया जाता है तो मोटर में चार जेक बोल्ट लगाया जाता है। तो यहाँ पे जेक करके हम लोग को जेक से धीरे धीरे जेकिंग करके डायल इंडिकेटर को देखना है और मूव करना है हम लोग को zero point four one M M left side से राइट साइड की ओर, ठीक है। ये फ्रंट का हो गया। अभी बैक में भी सेम करना है हम लोग को, यहाँ पे जैक बोल्ट लगाना है और डायल इंडिकेटर को देखते रहना है हम लोग को, और हम लोग को मूव करना है कि
1.19 mm, ठीक है। हम लोग को लेफ्ट साइड से राइट साइड की ओर लेना है 1.19 mm, ठीक है।
हम लोग को डायल को देखते रहना है, देख के हल्का हल्का चेकिंग करना है और one point one nine M M move करना है, ठीक है।
ठीक है, इतना जब कर लीजिएगा, vertical moment हम लोग पहले ही मिला लिए हैं, अभी horizontal moment को हम लोग मिला दिए तो क्या हुआ, पूरा alignment आपका एक्यूरेट हो गया। vertical moment हम लोग पहले ही मिला लिए हैं पहले ड्राइंग में, ठीक है, उसका फॉर्मूले से निकाल के सिम वगैरह डाल के, अब हॉरिजॉन्टल को भी मिला लिए हम लोग, तो अभी alignment हम लोग का पूरा एकदम परफेक्ट alignment हो गया। अब आपको क्या करना है, मैंने देखिए यहाँ पे लिख के रखा हुआ वन टू थ्री फोर। कभी भी बेस बोल्ट को जब alignment हो जाए क्रॉस में आपको टाइट करना है, इसको याद रखना आप लोगों को, लिख लीजिए डायरी में आप लोग अभी भी, ठीक है। एक नंबर को आप लोगों ने पहले बेस बोल्ट को टाइट किया था, उसके बाद दो नंबर को, फिर तीन नंबर को, फिर चार नंबर को, इसलिए मैंने नंबरिंग कर दिया। क्रॉस वाइज टाइट किया जाता है कभी भी alignment करने के बाद, फुल्ली क्रॉस वाइज टाइट कर लीजिए, अच्छा से दो तीन बार चेक कर लीजिए। उसके बाद एक बार डायल इंडिकेटर को घुमा के चारों तरफ चेक कर लेना है, वर्टिकल और horizontal moment चारों तरफ चेक कर लेना है, उसके बाद ही हम लोग का alignment ख़त्म होता है, ठीक है दोस्तों। तो इतना आप लोगों को पूरा चेक करना होगा। अगर इसमें वीडियो में आप लोगों को कुछ समझ में नहीं आया है तो comment करके ज़रूर बताइएगा, मैं आप लोगों को उसका भी आंसर दूंगा, ठीक है। और वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दे, जिससे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। और मेरे दूसरे चैनल का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, तो उस चैनल को भी आप लोग थोड़ा सपोर्ट कीजिए। और Telegram channel का भी मैं लिंक डाल दूंगा, कुछ जानना है तो Telegram channel में भी ज्वाइन हो सकते हैं आप लोग, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।